जहिन दोस्तों देखिए, अगस्त 2023 में आप लोगों के लिए टोटल 6 नया भरती भरने का मौका है और 6 का 6 दोस्तों सरकारी विभाग का वेकिंसी है, ओल इंडिया के स्टूडेंट इस पे अपलाई कर सकते हैं एक, दो, तीन और नीचे तीन, टोटल 6 वेकिंसी के बारे में इस वेडियो में आपको हम बताएंगे और हाँ, इस पे 10th लेवल का भी सीट है, 12th लेवल का भी सीट है, यदि आपने ग्रेजुएशन भी किया है, फिर भी आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं तो कहने का मतलब overall ये है, कि सभी qualification वाले इसके लिए eligible हैं, तो हो सकता आप 3 के लिए eligible हैं, या फिर 2 वेकिंसी भर सकते हो, या फिर सब भर सकते हो, तो जितना भी आपको मन होगा, उतना वेकिंसी आप भर सकते हैं, अगस्त 2023 में, तो सारा का A to Z, दोस्तों, डीटेल में हम यहां पर वीडियो में आपको बताएंगे, तो वीडियो पर लाश तक बने रहेगा, और दोस्तों आप पीछे देख रहें न, बोर्ड पे, कितने अच्छे डंग से मैंने लिग करके रखा है, एक एक वेकिंसी का दोस्तों, इस पेसल वीडियो भी आगे आएगा चैनल पर जो भी वेकिंसी आने वाला है, सब का वीडियो मिल जाएगा, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा, जो जो नए विद्धारती मुझे देख रहे हैं, जो नहीं जानते, सब्सक्राइब कर लेना, इस चैनल पर आपको सब अपडेट हम देतेंगे, ठ विभाग, सबके सामने डिपार्टमेंट हम लिख दिया है, विभाग, ये वेकिंसी निकल के आएगा दोस्तो, आर्मी, M.E.S. मिलिटरी इंजिनिरिंग सर्विसेस में दोस्तो, आपको दो तरह का मेंली वेकिंसी निकलेगा, एक है मेट का और एक है M.T.S. का, जो कि दोनो 29,000 से प्लस आपको इस पर मिलेगा, सुर्वाती वेतन, देखिए, योग गता की बात करेंगे, दस भी पास हैं, तो अपलाई कर सकते हैं, उम्र सीमा की बात करेंगे, तो कम से कम 18 साल आपका फॉम भरने के लिए उमर होना चाहिए, अधिक से अधिक 25 साल प्लस में, जो जो लगेगा, दोस्तों, जनरल, OVC, EWS को, बाकी दे आप SC हो, HD हो, या महिला हो, तो पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, इनका फिर में फॉम प्लेप होगा, ठीक है, इनका 00, अपलाई डेट की बात करेंगे, दोस्तों, तो देखिए, कहा जा रहा है कि जुलाई में ये वेके आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, अगस्त में इसका ओनलाइन होगा, आर्मी MES का, अभी इसका short notification जारी हो गया है, इसके बारे में हमने वीडियो बना करके भी आप लोगों को बताया था, ठीक है, तो आर्मी MES का दोस्तों, बंपर भरती है, ठीक है, देखिए, इतना seat है नहीं है, टोटल को collect करके वेकेंसी निकाल दिया जाएगा, हम लोग बात करें दोस्तों, इंडिया post, यानि डाक विभाग की, ठीक है, डाक विभाग में बंपर पदो पर भरती आ रहा है, टोटल 32,000 दोस्तों आपका seat निकल काएगा, हम लोग बात करें, GDS का, ज अभी विद्धार्थी अप्लाई कर पाएगे, ठीक है, ओमर सीमा कम से कम 18 साल होना चाहिए, अधिक साधिक 40 साल, प्लस में relaxation में मिलेगा, जो जो OBC से है, उनको 3 साल, जो जो SCHT हो 5 साल, अप्लाई करने में 100 रुपे पेमिट लगेगा, SCHT महिलाओं का पैसा नहीं जेनरल OBC EWS को 100 रुपे पेमिट करना होगा, अप्लाई डेट की बात करेंगे दोस्तों, तो देखिए, फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त, ये भी वेकेंसी आ रहा है, फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त में, अगस्त की पहले सब्ताय में ये वेकेंसी निकल का आएगा, अधिकतम संभ आपना है, कि 28 या 29 जुलाई तक ये वेकेंसी आ जाए, इंडिया पोस्ट JDS का, समझ मा गया, तो अगस्त में आप इसके लिए फार्म भर पाईएगा, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जैसे ही इसका विग्यापन रिलीज होगा, हम फटा-फट वीडिय बना कर कि आप लोगों को बता देंगे, जल्दी जल्दी अपडेट देंगे, आप लोग फ़र्म को भर देंगे, ठीक है, देखिए, अब बात करेंगे वेकेंसी नंबर 3, ये वेकेंसी कहां से निकल काएगा, देखिए, ये वेकेंसी दोस्तों निकल के आ चुका है, 1866 टो ISF है, CRPF है, यदि इन सारे फोर्सिस में, यदि आप डबल श्टार वाला ओफिसर बनना चाहते हैं, यानि दरोगा बनना चाहते हैं, तो SSC के माधियन से आप बन सकते हैं, SSC, CEPF, Central Armed Police Forces, या फिर इसको सौट में CPO भी बोलते हैं, Central Police Organization में, टोटल 1866 दोस्तों वेकेंसी न कम सी कम 20 साल चाहिए, अधिक 25 साल, जैनरल वाले का, और हां, रिलेक्सेशन किसको मिलेगा, R मतलब रिलेक्सेशन, ठीक ना, हर वेकेंसी में R लिखा होगा, R मतलब रिलेक्सेशन, रिलेक्सेशन मिलेगा, OBC वालों को 3 साल, SC, ST को 5 साल, समझ बा गया, अपलाय करने में पंदरा अगस्त यानि स्वोत अंतरता दिवस्ता किसका अप्लाई चलेगा तो पंदरा अगस्त दो हजार तैस लाट रेट है भरना है इंटरस्टेड हो तो भर सकते हो ठीक है देखिए हमारे लिश्ट पर जो अगली वेकेंसी है दोस्तो इसका विबाग किया इस पर तीन हज या 3500 के आसपास वेकेंसी रहेगा हम लोग बात करें दोस्तों अगनिवीर ठीक है अगनिवीर अगनिपत की योजना की तरफ से जो अगनिवीर की वेकेंसी निकलती है दोस्तों इंडियन एरफोर्स में उसकी हम लोग बात करें इसका दोस्तों वेकेंसी 3000 के आसपास निकल तो यदि आप अगनिवीर का फॉर्म भरने के लिए इंट्रेस्टेड हो एज लिमिट है तो भर सकते हो सारे 17 से 21 साल दोस्तों इस पर एज लिमिट मांगता है भरने के लिए 200 रुपे पेमिंट मांगता है 27 जुलाइ से इसका फॉर्म भराएगा सफरा अगस दो जारता है इसको खतम हो जाएगा तो ये है अगनिवीर का वेकेंसी समझ भागे दोस्तों अब बात करेंगे नेक्स्ट वेकेंसी देखिए ये वेकेंसी भाई कहां से निकल के आ रहा है वेकेंसी नुमबर पांच ठीक है लेकिन एक ज़रूरी बात सारा का पीडियेफ नोटिफिकेशन यदि चाहिए तो कहां मिलेगा मेरे एक टेलिग्राम चैनल को जोइन कर लेना ठीक है टेलिग्राम चैनल का नाम मोहन सर लगबाग 14-15 विद्धारती जूड चुके है आप भी जोड़ जाएगा वहाँ पर सब का पीडियेफ हम सेयर कर देंगा आपको डायरेक्ट ठीक है देखिए इसका विभाग है दोस्तो ये है SSC इस्टैनो इस्टैनो मतलब इस्टैनो ग्राफर ठीक है SSC इस्टैनो ग्राफर का दोस्तो बंपर वेकेंसी निकल के आ रहा है तोटल 3000 से प्लस आपका इस पर सीट रहने वाला योगता सभी 12 पास विद्धारती अपलाई कर सकेंगे आर्ट, साइंस, कॉमर्स कुछ भी हो आप इसके लिए फर्म भर सकते हो परसेंटेज का कोई जरूरत नहीं पड़ता है अब एज लिमिट देख लेते हैं कम से कम 18 साल उम्रे चाहिए अधिक साधिक 27 साल और अधिक साधिक 30 साल ग्रेड C और ग्रेड D दो तुरा का वेकेंसी होता है और इसमें भी आपको रिलेक्सेशन मिल जाएगा यदि आप OVC है तो 3 साल का छूट मिलेगा SST को 5 साल का छूट मिलेगा ठीक है और फी दोस्तों कितना लग रहा है 100 रुपे पेमेट लग रहा है जैनरल OVC EWS वालों को बाकि SC और ST को पैसा देने की ज़रूत नहीं है महिलाओं का भी पैसा नहीं लगेगा अपलाई डेट देख लिजिए 2 अगस से ओनलाइन चालो हो रहा है 23 अगस तो 2023 इसका लास डेट है तो 23 अगस तो 2023 से पहले आपको हर हाल में फाउम को भरना है ठीक है दो तारीकों वेकिंसी आएगा उस दिन हम वीडियो बना करके आप लोगों को बता देंगे ठीक है अब आत करेंगे वेकिंसी नमबर 6 दोस्तो देखे ये काफी मस्त वेकिंसी है बहुत विद्यार्थों का वेट है इस पे हम लोग बात करें है दोस्तो यूपी पुलिस यूपी पुलिस कॉंस्टेवल का दोस्तो इंतजार आप लोगों का खतम होने वाला है उतर प्रदेश में दोस्तो सिपाही का बंपर वैकेंसी निकल के आरा लगबग साथ हजार के आसपास आपका सीट निकलेगा ठेक है जुलाई में ही दोस्तो इसका टेंडर वगर लगबग सारा काम अभी कंप्लीट चल रह होना चाहिए अधिक सदिक 22 साल पूरुस का मैलाओं का 25 साल और OBC और S.E.S.T. को 3 साल और 5 साल का उमने में छूट मिल जाएगा हम लोग बात करें यूपी पुलिस कॉंस्टिबल नहीं भरती 2023 की बारे में फिर दोस्तो सभी केटिगरी विदार्थों को 400 रुपे पेमेंट को हम बता देंगे ठीक है तो उमीद करेंगे सार अची समझ में आ गया होगा ऐसा नहीं कि यही छे भरती एक मात राया है जिसके लिए फॉम भरिएगा अगस्त में और भी बहुत सारा वेकिंसी आने वाला है जिसके बारे में हम वीडियो बना देंगे चानल को करके रखेगा तो उमीद करेंगे दोस्तों सारा चीज आप लोगों को समझ में आ गया होगा चलिए मिलते आगे लिए वीडियो में जय हिंत